हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं जारखंड राज के साहिब गंज जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियो देखने के लिए नीचे दिये हुए रेड कलर के बटन को दबा कर हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और दोस्तों अगर आप अपने जिला के बारे में जानना चाते हैं तो हमें नीचे कोमेंड करकर जरूर बताएगा तो साहिब गंजिला यह जिला भारत देश के जारखंड राज में इस्तित जारखंड के कुल 24 जिलों में से एक सा साहिब गंजिला जारखंड के पच्छिम भाकी और बसा हुआ है जिस वज़से इस जिले की सीमा बिहार वा पच्छिम बंगाल राज से मिलती है इस जिले का हेड़कॉर्डर ओपिस साहिब गंज सहर में मौजूद है और साहिब गंजिला संथाल प्रगना मंडल के गंडा जिला है साहिब गंजिला में दो तैसिल नौ बलोक एक लोकसभा तीन बिधान सभा बारा पुलिस स्टेशन तीन नगर पालिका इक गारः सरकारी बैंक पाच कालेज एक मुख्य विजली घर तीन मुख्य सरकारी अस्पताल आठ सहर और अठ्रस और अनिस गाउं में बटा हुआ है चत्रफल की बात करें तो साहिब गंजिले का कुल चत्रफल 702 वर्ग किरोमीटर में फैला हुआ है और आबादी की बात करें तो वर्ष 2011 के जन गर्णा की अनुसार साहिब गंजिला की कुल अबादी 11,50,560 है जिसमें की पुरुष की कुल अबादी 5,89,391 और महिला की कुल अबादी 5,61,186 है साहिब गंजिले का अउसत लिंगन उपात 948 के करीब है यानि की साहिब गंजिला में 1,000 पुरुष पर 948 महिला है साहिब गंजिला की मुख्य नदी का नाम गंगा नदी है गंगा नदी के किनारें पर बसा यह जिला जारखंड की राधानी राची से महज 388 किलोमीटर तथा देश की राधानी दिल्ली से लगबग 430 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है इस जिला में हिंदु धर्म की अबादी तो हम आपको बताए है यह लेकिन अभी यहां पर हम बता दें कि साहिब गंजिला में जो भासा बोली जाती है वो कितना परतिसत बोली जाती है तो हिंदी 11 परतिसत बोली जाती है संथाली 16 परतिसत बोली जाती है बंगाली 22 परतिसत बोली जाती है और उर्दु 6 परतिसत बोली जाती है सड़क रास्ते की बात करें तो साहिब गन जिला में कोई मुख नेशनल हाइवे तो नहीं है लेकिन फिर भी इस जिला में कई ऐसे छोटे बड़े सड़क हैं जिसके माध्यम से यहां के वासी आसपास के पुडोसी जिला और जारखंड के बड़े-बड़े सहरों में जा सकते हैं वैसे यह जिला बस के माध्यम से भी पुडोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गावों तक भी बस से वामोय या परदान कराता है रेलबे इस्टेशन की बात करें तो साहिब गन जिला के मुख रेलबे इस्टेशन का नाम साहिब गन जंसन है इस जंसन में तीन पलेटफॉर्म सामिल है और इसका इस्टेशन कोड स, बी, जी है और यहा रेलबे इस्टेशन इस्टन रेलबे जोन के मालदा डिविजन के अंत कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं वैसे इस देले की साच छर्तादर 54 परतिसात है जो की खास नहीं है यान कि यहां के आबादी के आधे से थोड़े जादे लोग पढ़े निके हैं जिसमें की पुरुस्व महिल साहिब गंजिला के मुख्य स्किलों में सुमार बी एस के कॉलेज साहिब गंज कालेज बी एल एन बोहरा कालेज राजमल सौर्शति ग्यान मंदीर आइडियल पबलिक स्कूल जनता इंटर कॉलेज यह सभी स्कूल साहिब गंजिला में मौजूद हैं जो आज पास के स्कूल गंजूद को अच्छी तरह से सिच्छा परदान करते हैं साहिब गंजिला में कएसे मुख्य अस्पताल भी हैं लेकिन हमने आपको बताया कि तीन मुख्य सरकारी अस्पताल है इसके अलावा कएसे प्राइबेट अस्पताल बी समार हैं जिनके नाम सुर्या होस्पीटल, सदर होस्पीटल, दिव्या होस्पीटल, प्रेम जोती होस्पीटल, सिरी हीरन होस्पीटल, जोनका होस्पीटल, अलसीफा होस्पीटल, अमिरिका हेल्थ सेंटर आधी सामिल है परेटन अस्थल की बात करें तो यह जिला खुपसूर्ती के खाजानों से पूरी तरह से भरपूर वो मसहूर है साहिब गंजिला के परेटन अस्थल में सुमार फोरिस पार्क, मोती जर्ना, राजमहल, मीना बीबी का मकाबरा, सीवगड़ी, तेलियागीरी, मागी मेला, अकबरी मजजीद, आधि नामों से लोग काफी वाकिव हैं दोस्तो, साहिब गंजिला के बारे में आपकी क्या राय है, हमें नीचे कोमेंट करकर जरू बताएं, वीडियो अचला काओ तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सेर करें, और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को प्र चलू करदेंगे